आप सबका physics के ऑनलाइन क्लासेस में स्वागत है। आज हम लोग एक्सरसाइज टू प्रॉब्लम नंबर फोर पे बात करेंगे। किस पे बात करेंगे? प्रॉब्लम नंबर फोर पे। आए देखते हैं क्या दिया गया है। देखें, 12 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले एक गोली चालक के पृष्ठ कितना है? 12 सेंटीमीटर त्रिज्या है, 12 सेंटीमीटर त्रिज्या है और इसके सतह पर कितना आवेश दे रखा है? एक दशमलव छह गुणे दस के घाते माइनस सात कूलाम्ब ये आवेश दे रखा है। ये क्या है? गोली चालक है, स्फेरिकल सेल है, स्फेरिकल कंडक्टिंग सेल है, गोली चालक है। हमें क्या करना है? हमें इसके अंदर ई इनसाइड बताना है, ई सरफेस बताना है और ई आउटसाइड पे हमें वैल्यू कैलकुलेट करना है। जो आउटसाइड है वो कितना दूरी है? 18 सेंटीमीटर है। ठीक, प्रॉब्लम को देखें। एक प्रॉब्लम है कि एक 12 सेंटीमीटर का कंडक्टिंग स्फेरिकल सेल है, उसके द्वारा उस गोले के अंदर सतह और बाहर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करना है। जैसा कि हम लोग जानते हैं, कोई स्फेरिकल सेल है तो स्फेरिकल सेल के अंदर जो इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वो क्या हो जाता है? जीरो। क्यों जीरो हो जाता है? चूंकि संपूर्ण आवेश, चूंकि संपूर्ण आवेश कहाँ पहुंच जाता है? संपूर्ण आवेश चूंकि संपूर्ण आवेश, चूंकि देखें एक प्रॉब्लम है, एक 12 सेंटीमीटर का गोली चालक है, अ, गोली चालक है जिसके सतह पर जो आवेश है एक दशमलव छह गुणे दस घात ऋण सात कूलाम्ब है और उसकी त्रिज्या है 12 सेंटीमीटर। उसके सतह और अंदर तथा उसके केंद्र से 18 सेंटीमीटर दूर पे हमें वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ज्ञात करनी है। जबकि हम लोग जानते हैं किसी गोली चालक के अंदर, गोली चालक का जो संपूर्ण चार्ज हो जाता है उसकी सतह पर, उसकी सतह पर, सतह पर वितरित हो जाता है, डिस्ट्रीब्यूटेड हो जाता है।
जाता है। अतः गोले के अंदर जो आवेश होगा वह क्या शून्य होगा। तो हम लोग जानते हैं according to Gauss theorem E dot D S equal to Q inside upon epsilon naught that is equal to zero. ये जीरो है, इसका अर्थ क्या है, डी एस तो जीरो हो नहीं सकता, तो जीरो क्या होगा, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता। ध्यान से देखें, हम लोग गास प्रमेय के अनुसार पढ़े हैं कि किसी बंद पृष्ठ से गुजरने वाला जो संपूर्ण वैद्युत फ्लक्स है वह Q enclosed upon epsilon naught होता है। क्योंकि संपूर्ण आवेश कहाँ पहुंच गया, उसके बाहरी सतह पे पहुंच गया, तो अंदर कोई आवेश है नहीं, अंदर आवेश न होने की स्थिति में इसका मान शून्य हो गया। क्योंकि डी एस तो शून्य हो नहीं सकता, होगा शून्य क्या, ये इनसाइड शून्य हो गया। ठीक, दूसरा सेकंड पे क्या वैल्यू आएगी, इसकी सतह पे जो वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता होगा वह क्या होगा, ई सरफेस इक्वल टू क्या होगा, K Q upon R square. K की वैल्यू कितना है, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन, क्यू की वैल्यू कितना है, वन पॉइंट सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस सेवन कुलाम, are की वैल्यू क्या है, ट्वेल्व सेंटीमीटर है, इसको मीटर में बदलते हैं, ट्वेल्व इंटू टेन की पावर माइनस टू का होल स्क्वायर कर दिया। और मेरा क्या हो जाएगा, नाइनटीन सिक्स जा वन हंड्रेड फोर्टी फोर होता है, फोर्टीन पॉइंट फोर इंटू टेन की पावर टू अपान क्या हो जाएगा, वन फोर्टी फोर, ट्वेल्व ट्वेल्व जा one hundred forty four into ten की पावर माइनस फोर, ये कट गया, ऊपर पॉइंट वन आ गया, और क्या हो गया, पॉइंट वन इंटू टेन की पावर टू इंटू टेन की power four, that is equal to ten की पावर फाइव न्यूटन प्रति कूलाम। अतः उस गोली चालक के सतह पर, स्फेरिकल सेल के सतह पर कितना कितना वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता देगा, टेन की पावर फाइव न्यूटन प्रति कूलाम। क्लियर। मेरा तीसरा केस है कि उसके केंद्र से 18 सेंटीमीटर की दूरी पे वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी। तो इसके लिए हम लोग जानते हैं इक्वल टू क्या होता है, K Q upon capital R square, जहां पे कैपिटल आर क्या हो जाएगा 18 सेंटीमीटर। के का मान क्या है, नाइन इंटू टेन की पावर नाइन है, और आवेश का मान है one point six into ten की पावर माइनस सेवन, और इसकी रेडियस क्या है 18 सेंटीमीटर, 18 इंटू टेन की पावर माइनस टू का होल स्क्वायर, और ये क्या हो जाएगा नाइन इंटू टेन की power nine into one point six into ten की पावर माइनस सेवन अपान क्या हो जाएगा eighteen into eighteen into ten की पावर माइनस फोर। देखिए नाइन टू जा एटीन हो गया, नाइन टू जा एटीन हो गया, और ये क्या गया पॉइंट एट, और ये क्या हो गया पॉइंट फोर, और ये आ गया नाइन। तो ये वैल्यू आ जाएगी फोर इंटू टेन की पावर टेन इंटू टेन की पावर एट इंटू टेन की power minus seven upon nine into ten की पावर माइनस फोर, और ये मेरा इक्वेशन बन जाएगा four upon nine into ten की पावर, ऊपर जाएगा फोर प्लस हो जाएगा टेन की पावर फाइव, और इसको हम लोग इजी करेंगे, नाइन फोर जा forty six, four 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 into ten की पावर फाइव, या अप्रॉक्सीमेट क्या हो जाएगा फोर पॉइंट फाइव इंटू टेन की पावर फोर न्यूटन प्रति कूलम्ब। कितना वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता हो जाएगी four point five into ten की पावर सिक्स न्यूटन पर कूलम्ब। हम क्वेश्चन नंबर फाइव पे बात करते हैं, एक्सरसाइज का प्रॉब्लम नंबर फाइव। एक समान, एक समांतर पट्टिका संधारित जिसके पट्टिकाओं के बीच में वायु है की धारिता एट माइक्रोफैरेड है। एक समांतर प्लेट संधारित है जिसके बीच में हवा भरा है, उसकी धारिता कितना है, एट माइक्रोफैरेड है। ठीक, एट माइक एट पिकोफैरेड है। कितना दे रखा है, एट पिकोफैरेड है। यदि पट्टिकाओं के बीच की दूरी को आधा कर दिया जाए, इनके बीच की दूरी को आधा कर दिया जाए, जो दूरी डी है इसको घटा के क्या कर दिया जाए, डी बाई टू कर दिया जाए, तथा इनके बीच के स्थान को एक डाइलेक्ट्रिक मटेरियल से फिलअप कर दिया जाए जिसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के है, तो इसकी धारिता क्या होगी। क्वेश्चन है, फिर से देखें, हम एक बार क्वेश्चन को बता रहे हैं। एक समांतर प्लेट संधारित्र है जिसकी धारिता कितना दे रखा गया है, एट माइक्रोफैरेड है। जब उनके बीच की दूरी डी है तथा इनके बीच में जो माध्यम भरा गया है वह क्या है, वायु है। क्या होगा, इनके धारिता पर क्या प्रभाव पड़ेगा जब इनके बीच की दूरी को आधी कर दिया जाए तथा उस आधी दूरी को किससे भर दिया जाए, एक डाइलेक्ट्रिक मटेरियल से जिसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट के बराबर सिक्स है। हम लोग जानते हैं सी बराबर क्या होता है, epsilon naught A upon D होता है, और इसकी वैल्यू कितना है, एट पिकोफैरेड है, और इसी को लिख सकते हैं एट इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व फैरेड। हम लोग ये लिख सकते हैं। अब आगे बात कर रहे हैं, आगे बात कर रहे हैं क्या होगा, what is the new capacitance C dash if we decrease the separation by 2, जब इसकी सेपरेशन को आधी कर दिया जाए and, and the, uh, and the separation is filled with dielectric material of dielectric constant K, that is क्या हो जाएगा 6 into epsilon naught A upon D by 2, और 2 मेरा क्या हो जाएगा ऊपर चला जाएगा, तो क्या हो जाएगा 6 into 2 into epsilon naught A upon D. हम लोग की, अ, इक्वेशन नंबर फर्स्ट से या एबव इक्वेशन से हम लोग देख रहे हैं सी की वैल्यू क्या है epsilon naught A upon D, और उसकी वैल्यू क्या है 8 पिकोफैरेड। तो यहाँ पे हम पुट अप कर देंगे वैल्यू, तो क्या देगा 12 इंटू 8 पिकोफैरेड, 8 इंटू 10 की पावर माइनस ट्वेल्व, तो ये मेरा क्या हो जाएगा 96, 12 एट जा 96 इंटू 10 की पावर माइनस ट्वेल्व, दैट is क्या हो गया 9.6 इंटू 10 की पावर माइनस इलेवन फैरेड। ठीक, सी डैश का मान क्या हो जाएगा 9.6 इंटू 10 की पावर माइनस इलेवन फैरेड। देखिए बहुत ही इजी क्वेश्चन है कि if a parallel plate capacitor of separation D and the separation is filled with air and their capacitance is C equal to 8, uh, picofarad. What is, what is its new capacitance if separation is reduced by half, reduced to half means D is reduced to D by 2 and and the, and the vacant position is filled with a dielectric material of dielectric constant 6. क्या है, इनके बीच का जो खाली स्थान है उसको डाइलेक्ट्रिक पदार्थ से जिसका डाइलेक्ट्रिक कांस्टेंट 6 से फिलअप कर दिया गया है। तो हम लोग फार्मूला लगाए, हमने कुछ नहीं किया, के into epsilon naught A upon D by two कर दिए, 2 ऊपर चला गया, 12 into epsilon naught A upon D और epsilon naught A upon D का मान हमें पता है 8 पिकोफैरेड और वैल्यू को हमने पुटअप किया, हमें आंसर मिल गया। चलते हैं हम नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ। Question number 6, what is the next problem. Question number 6 क्या है, 9 पिकोफैरेड के 3 संधारित्र को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, संयोजन की कुल धारिता क्या होगा। कितने हैं 9 पिकोफैरेड के 3 कैपेसिटेंस को हम लोग किसमें जोड़ रहे हैं, पहले संयोजन की श्रेणी क्रम में, किसमें जोड़ा जाता है, श्रेणी क्रम में, ठीक। और दूसरा क्या है, संयोजन की कुल धारिता सी इक्विवेलेंट की वैल्यू क्या होगी हमें पता करना है। दूसरा क्या है, यदि संयोजन को 120 वोल्ट से जोड़ दिया तो, तो प्रत्येक संधारित्र का विभव क्या होगा। दूसरा क्या है, we one, we to और we three की वैल्यू क्या होगा जब इसको 120 वोल्ट से जोड़ा जाए। ध्यान से देखिए क्या दिया गया क्वेश्चन कि 3 कैपेसिटेंस है, 3 कैपेसिटर्स हैं जिनकी कैपेसिटेंस कितना है 9 पिकोफैरेड है। कितना है भैया, 9 पिकोफैरेड, 9 पिकोफैरेड।
They are connected in series. किसमें जोड़े गए हैं? सीरीज में जोड़े गए हैं। ठीक, we know that the equivalent capacitance of series combination C equivalent बराबर वन अपान सी इक्विवेलेंट बराबर क्या होता है? One upon C one plus one upon C two plus one upon C three. ठीक, क्योंकि सी वन की वैल्यू क्या है? नाइन पिको फैरेड है, one upon nine plus one upon nine plus one upon nine that gives three upon nine that gives one upon three. Therefore 1 upon C equivalent equal to 1 upon 3 implies that C equivalent equal to 3 picofarad. हमें कितना मिल गया? 3 पिको फैरेड मिल गया। क्लियर? किसी कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट में क्या करना है? नेक्स्ट पार्ट में हमें क्या करना है? What happens when these capacitors are connected with 120 volt battery. क्या होगा जैसे ही हम इसको 120 वोल्ट से जोड़ेंगे तो होगा क्या बेटा? हम सपोज करेंगे इस पर चार्ज कितना आ जाएगा? प्लस क्यू, तो इस वाले पे चार्ज कितना आ जाएगा? Minus Q due to induction. बगल वाले पे प्लस क्यू, इस पे माइनस क्यू, इस पे प्लस क्यू, इस पे माइनस क्यू। क्लियर? या इसी के हम लोग इक्विवेलेंट से इसको कंपेयर कर रहे हैं, तीनों को हटा के हम लोग एक रखते हैं, सी इक्विवेलेंट बराबर तीन पिको फैरेड। कितना वोल्ट की बैटरी है? 120 वोल्ट की बैटरी। इस पर भी चार्ज कितना होगा? क्यू होगा। ठीक, तो यहाँ पे क्यू की वैल्यू हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं। क्यू बराबर क्या होगा? C equivalent into V. C equivalent क्या है? Three pico farad into V के मान 120 इक्वल टू क्या देगा? 360 पिको वोल्ट। 360 पिको, पिको वोल्ट हो जाएगा। इतना हमें, सॉरी पिको कुलाम्ब, कितना आवेश आ जाएगा? 360 पिको कुलाम्ब। मीन्स ईच कैपेसिटेंस पे कितना आ जाएगा चार्ज? 360 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व कुलाम्ब। इस पर कितना आ जाएगा? 360 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व कुलाम्ब। इस पर कितना आ जाएगा? 360 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व कुलाम्ब। सब पे चार्ज इतना आ गया। हम लोग जानते हैं क्यू बराबर क्या होता है? C into V one. Q बराबर क्या होगा? C one V one, C two V two, C three V three होता है। We know that Q equal to क्या होता है? क्यू बराबर क्या होता है? सी इंटू we होता है। तो हम लोग निकाल सकते हैं। तो we one बराबर क्या होगा? क्यू अपान सी, और क्यू की वैल्यू क्या है? 360 इंटू टेन की पावर माइनस ट्वेल्व पिको कुलाम्ब बटा कैपेसिटेंस क्या है? नाइन पिको फैरेड है, नाइन इंटू टेन की power minus twelve pico farad. Nine four जा फोर्टी आ गया, ये कैंसिल आउट हो गया, और इसका मतलब क्या आ गया? 40 वोल्ट।
चूँकि सभी के चार्ज और कैपेसिटेंस समान है, इसलिए ईच कैपेसिटर पर कितना पोटेंशियल ड्रॉप होगा, 40 वोल्ट, 40 वोल्ट, कितना हो जाएगा, 40 वोल्ट, 40 40 वोल्ट के पोटेंशियल ड्रॉप ईच कैपेसिटर पर होगा। क्लियर, समझ में आया? अब हम नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ मूव कर रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 7 देखिए क्या है, 2 माइक्रोफैरेड, 3 माइक्रोफैरेड और 4 माइक्रोफैरेड धारिता वाले 3 संधारित्रों को पार्श्व क्रम में पैरेलल में जोड़ा जाता है। संयोजन की कुल धारिता क्या होगी? यदि संयोजन को 100 वोल्ट के बैटरी से जोड़ते हैं तो क्या होगा? क्या दिया गया है देख लें, टू, टू माइक्रोफैरेड है, पिकोफैरेड, एक मिनट देख लीजिए, 2 पिकोफैरेड, 3 पिकोफैरेड और 4 पिकोफैरेड को हम लोग किसमें जोड़े हैं, पैरेलल कॉम्बिनेशन में। पहली बात तो हमें क्या फाइंड करना है, सी इक्विवेलेंट फाइंड करना है। क्या होगा जब इसको 100 वोल्ट के सोर्स से जोड़ देंगे तो प्रत्येक पर कितना, आ, आवेश, कितना आवेश होगा। क्लियर, ये प्रॉब्लम है। देखें हम जानते हैं सी इक्विवेलेंट क्या होता है, जब हम इसको पैरेलल कंबाइंड करते हैं तो सी इक्विवेलेंट बराबर क्या होगा, C one C two C three. Good, तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, 2 picofarad plus 3 picofarad plus 4 picofarad that is equal to four three seven two nine picofarad. कितना हो गया, 9 पिकोफैरेड। सी इक्विवेलेंट की वैल्यू कितना आ गया, 9 पिकोफैरेड हो गया। It means its equivalent diagram becomes to, इसका स्वतुल्य चित्र क्या बन जाएगा, देखें ये 9 पिकोफैरेड है और ये 100 वोल्ट है, ठीक। Then what is the charge present on the capacitor equal to क्या हो जाएगा, क्यू इक्वल टू हो जाएगा C into V, 9 picofarad into 100, तो क्या हो जाएगा 900 पिको कूलम्ब। कितना चार्ज आ गया, टोटल चार्ज क्या हो गया, 900 पिको कूलम्ब। अब देखिए हम लोग निकाल सकते हैं प्रत्येक पे संपूर्ण चार्ज हो गया 900 पिको कूलम्ब। तो देखिए the charge, the charge across 2 picofarad capacitor is कितना हो जाएगा, Q equal to क्या होता है, C into V होता है। V कितना है, तीन के तीनों के एंड्स कॉमन है, अगर तीन के तीनों के सिरे कॉमन है तो इसका मतलब क्या होगा, वही उतना ही पोटेंशियल होगा जितना इसके एंड पर होगा। एंड पर कितना पोटेंशियल है, 100 पोटेंशियल, मीन्स 2 पिकोफैरेड के क्रॉस भी 100 पोटेंशियल होगा, 3 पिकोफैरेड के क्रॉस भी सौ पोटे-, 100 वोल्ट का पोटेंशियल ड्रॉप होगा, और 4 के क्रॉस भी क्या होगा, सौ हंड्रेड वोल्ट का होगा। ये बिल्कुल वैसा है जैसे हम लोग घरेलू सर्किट में क्या करते हैं, अपने सर्किट एलिमेंट्स को लगाते हैं कि बल्ब के क्रॉस भी 200 सौ वोल्ट होता है, 220 वोल्ट फ्रिज के क्रॉस और पंखे के क्रॉस भी 220 वोल्ट होता है, बिल्कुल वैसा ही है। तो यहाँ पर हम लोग कर ले रहे हैं, सी की वैल्यू क्या है, 2 है, पिको फैरेड है, इंटू क्या करेंगे 100 कर देंगे तो क्या आ जाएगा 200 पिको कूलम्ब। 3 पिको फैरेड के क्रॉस क्या हो जाएगा, 3 पिको फैरेड इंटू 100 कर देंगे क्या हो जाएगा 300 पिको कूलम्ब। अब 4 के क्रॉस क्या हो जाएगा, 4 पिको फैरेड के क्रॉस क्या होगा, इंटू 100 कर देंगे तो 400 पिको कूलम्ब। माने 2 पिको फैरेड के क्रॉस कितना charge, 200 pico coulomb. 3 pico farad के क्रॉस कितना चार्ज, 300 पिको कूलम्ब। और 4 पिको फैरेड के क्रॉस कितना चार्ज, 400 पिको कूलम्ब। हमें चार्ज पता चल गया। और देखें सबको अगर हम ऐड कर लेंगे तो क्या देगा, 2 3 5 4 9, और इक्विवेलेंट से भी 9 है, इसलिए हम लोग टैली भी कर सकते हैं कि क्या मेरा क्वेश्चन करेक्ट है कि इनकरेक्ट है। ठीक, ओके, हम लोग नेक्स्ट प्रॉब्लम की तरफ मूव कर रहे हैं। Problem number 8, question number 8। Question number 8 क्या है बेटा, देखिए, पट्टिकाओं के बीच वायु वाले एक समांतर पट्टिका के प्रत्येक पट्टिका का क्षेत्रफल दे रखा है, ए की वैल्यू दे रखा है सिक्स इंटू टेन के power minus three metre square, तथा उनके बीच की दूरी क्या है, डी का मान है 3 मिलीमीटर। मिलीमीटर को मीटर में बदलेंगे तो थ्री इंटू टेन के पावर माइनस थ्री मीटर हो गया। संधारित्र की धारिता की परिकल्पना कीजिए, यस, यदि संधारित्र की धारिता को 100 वोल्ट से जोड़ दिया जाए तो संधारित्र के प्रत्येक पट्टिका पर कितना आवेश होगा। हमें क्यू को भी फाइंड करना है, correct. We know that C equal to क्या होता है, epsilon naught A upon D होता है। एप्सिलॉन not की वैल्यू क्या होती है आपको लर्न करना चाहिए, eight point eight six into ten की पावर माइनस ट्वेल्व, और एरिया क्या है सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, दूरी क्या है थ्री इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, टेन की पावर माइनस थ्री, टेन की power minus three cancel out हो गया, आ गया टू, टू से मल्टीप्लाई करिए, टू सिक्स जा ट्वेल्व, सेवनटीन, टू एट जा seventeen, seventeen point seven two into ten की power minus twelve, that is equal to क्या हो जाएगा one point seven seven two approximate one point eight into ten की पावर माइनस इलेवन पिको फैरेड। इसकी वैल्यू क्या आ गई one point eight into ten की पावर माइनस इलेवन पिको फैरेड। क्या होगा जब इस कैपेसिटेंस को हम लोग किससे जोड़ देंगे, 100 वोल्ट के बैटरी से, ठीक।
Q equal to क्या होता है, C into we होता है। C की वैल्यू क्या है, 1.8 इंटू टेन की power minus eleven into hundred, multiply कर दीजिए, क्या आ जाएगा 1.8 इंटू टेन की पावर माइनस नाइन पी कूलाम्ब। कितना आ गया, 1.8 इंटू टेन की पावर माइनस नाइन कूलाम्ब। ठीक, चलें हम नेक्स्ट प्रॉब्लम की।